अंकित ने गुस्से में थाली को आगे की तरफ सरका दिया और अपनी माँ से कहा,
मैं नहीं खाऊंगा ये कद्दू की सब्जी, मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मेरे लिए कोई दूसरी सब्जी बना दो।
सुनो अंकित बेटा, मैं बार बार रसोई में खड़े होकर कुछ नहीं बनाने वाली। तुम्हें यही खाना होगा जो घर के सभी सदस्य खा रहे हैं।
तो ठीक है, मैं भूखा रह लूंगा लेकिन खाना नहीं खाऊंगा। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? माँ ने जो बना कर दिया चुपचाप खा लो।
पिता के डर से अंकित ने चुपचाप थाली अपनी तरफ सरका ली और खाना खाने लगा। उसे इस तरह करता देख उसके दादा दादी हंसने लगे और उसकी बहन उसे चिढ़ाने लगी। अंकित के पिता सुनील एक छोटी सी नौकरी करते थे और कम पैसों में प्रभा पूरी तरह घर को चलाने की कोशिश करती थी। भरा पूरा परिवार था, उसमें महीने में एक दो मेहमान आ जाते थे। प्रभा अगर दो पैसे बचाने की सोचती भी तो वो भी खर्च हो जाते हैं, इसीलिए वो बाजार से सस्ती सब्जियां खरीद कर लाती और हर बार उसे कद्दू सबसे सस्ता लगता है, इसीलिए एक बड़ा सा कद्दू उठा लाती। वैसे तो घर में कद्दू किसी को भी पसंद नहीं था, लेकिन घर की हालत को देखकर और प्रभा की मेहनत को देखकर कोई कुछ नहीं बोलता था। पर पिछले कई बारी से अंकित हमेशा कद्दू की सब्जी बनने पर घर में कलेश करने लगा था। खाना खाकर सब सोने के लिए चले जाते हैं। अंकित बहुत देर तक पढ़ता रहता है और उसके बाद उसे भी नींद आ जाती है। सपने में वो देखता है उसे एक बहुत बड़ा कद्दू बुला रहा है।
तुम कद्दू होकर बोल रहे हो? चले जाओ यहां से, मुझे कद्दू बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्यों पसंद नहीं है? देखो तो मैं कितना मोटा ताजा हूं, मेरे से बनाई गई सब्जी कितनी स्वादिष्ट होती है, यहां तक कि मेरे से बनाई गई मिठाई को सभी लोग बड़े चाव से खाते हैं। फिर तुम्हें कद्दू क्यों पसंद नहीं है? करते होंगे तुम्हें सब लोग पसंद, लेकिन मुझे कद्दू पसंद नहीं है तो बस नहीं है। तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और मुझे समझ में नहीं आता तुम में कौन सी खूबी है जिसका बखान तुम मेरे सामने कर रहे हो। लगता है मेरी माँ को भी तुम में खूबियां नजर आती हैं, तभी हर बारी एक बड़ा कद्दू उठा लाती है।
ये सुनकर jadui kaddu अंकित के सामने बैठ जाता है और बहुत देर तक इधर उधर देखता रहता है।
अब इधर उधर क्या देख रहे हो? मैंने कहा ना तुम यहाँ से चले जाओ। और तुम मेरे पास क्या कर रहे हो? तुम्हें तो किसी सब्जी वाले के पास होना चाहिए या किसी खेत में। सोचो अगर मैं कुछ ऐसा कर दूं कि तुम्हारी मनपसंद चीज तुम्हें दूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे? तुम मुझे बेवकूफ समझ रहे हो। तुम्हें पता है इस साल मैं दसवीं क्लास में हूं और मेरे से इंटेलिजेंट बच्चा क्लास में कोई भी नहीं है। तुम सोच रहे हो कि मैं तुम जैसे एक मोटे कद्दू के बहकावे में आ जाऊंगा? पहले तो तुम मुझे बार बार ये मोटा मोटा बोलना छोड़ दो। ये भी मेरी एक खूबी है, मैं इतना मोटा और इतना बड़ा होता हूँ कि लोग एक ही बारी में मुझे ले जाते हैं और फिर कई दिन तक सब्जी बनाते हैं। मेरी सब्जी हर जगह बनती है, पूजा में भी और शादियों में भी। जिस तरह तुम्हें तुम्हारी खूबी पता है कि तुम इंटेलिजेंट हो, इसी तरह मुझे भी मेरी खूबी पता है। मैंने बस तुमसे पूछा है कि अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे?
अच्छा, एक सब्जी क्या कर सकती है, बताओ मुझे जरा। मैं एक jadui kaddu हूं। मैं तुम्हारे इस घर को महल बना सकता हूँ। तुम्हारे पास में बढ़िया बढ़िया गाड़ियां हो सकती हैं। तुम्हारे घर में हीरे चांदी सोना सब हो सकता है। यहाँ तक कि तुम्हें मैं राजा बना सकता हूँ।
jadui kaddu की बात सुनकर अंकित हंसने लगता है।
अब तुम हंस क्यों रहे हो? क्या तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है? अगर तुम्हें इतना ही जादू आता है तो तुम ऐसा कमाल क्यों नहीं कर लेते कि तुम दिखने में सुंदर लगो, तुम पतले हो जाओ और तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे पसंद आ जाए। तुम्हारे कहने से मैं अपना रंग रूप नहीं बदल सकता। मैं कद्दू हूं और मुझे कद्दू ही रहना पसंद है, और इसी तरह मोटा ताजा भी। हाँ, अगर तुम कहते हो कि तुम्हें मेरी बनाई हुई सब्जी पसंद आ जाए तो ये लो,
तभी अंकित देखता है कि वहां पर बहुत सुंदर तरीके से बनी हुई कद्दू की सब्जी पूरी रखी हुई है।
खाकर देखो और बताओ क्या ये सब्जी अच्छी नहीं है? ना बाबा ना, मेरा तो पेट भरा हुआ है, मैं और खाना नहीं खा सकता। अब तुम बहाना बना रहे हो, मैं अभी तुम्हारा पेट खाली कर देता हूँ और फिर तुम मुझे ये सब्जी खाकर बताओ।
तभी अंकित को अपना पेट हल्का लगने लगता है। वो jadui kaddu के कहने पर सब्जी पूरी खाता है और फिर खाता ही चला जाता है। उसने आज से पहले इतनी स्वादिष्ट कद्दू की सब्जी नहीं खाई थी।
अब क्या कहते हो, अब तो तुमने सारी सब्जी भी खा ली है। सचमुच ये तो बड़ी ही हैरानी की बात है, मैंने कद्दू की सब्जी खाई है। पर कुछ भी कहो, ये बहुत ही मजेदार बनी थी। देखो अब सुबह होने वाली है, पूरी रात तुमने बातों में ही निकाल दी, मैं तुम्हें और जादू दिखा ही नहीं पाया। जल्दी तुमसे फिर मिलने के लिए आऊंगा।
ये कहकर jadui kaddu वहां से गायब हो जाता है। अंकित की आंख खुलती है तो वो इधर उधर देखता है। फिर वो समझ जाता है कि वो तो कोई सपना देख रहा था, कोई jadui kaddu वहां पर नहीं थी। सुबह दोनों भाई बहन स्कूल चले जाते हैं। सुनील अपनी ड्यूटी पर चला जाता है। प्रभा अपने सास ससुर के साथ में बैठकर चाय पी रही थी कि तभी उसकी सास बोलती है, अरे प्रभा, मैं तो तुझे बताना ही भूल गई, आज कुसुम आ रही है अपने बच्चों के साथ, घर में बढ़िया सा खाना बना लेना। इतनी बड़ी बात आप भूल गई, अब दीदी के आने तक मैं सारे घर का काम कैसे खत्म करूंगी, और फिर बाजार जाकर सब्जी भी तो लानी है। अरे परेशान मत हो, वो सुबह नहीं आ रही है, शाम को आ रही है, तब तक बच्चे भी आ जाएंगे, घर का काम भी कर लेगी और मैं हूं ना तेरी मदद करने के लिए। प्रभा जल्दी से चाय खत्म करके घर के कामों में लग जाती है। दोपहर को दोनों बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो प्रभा अंकित से कहती है कि बाजार से एक बड़ा सा कद्दू खरीद कर ले आओ।
पर माँ, कल ही तो तुम रात को कद्दू की सब्जी खाई है, अब क्यों?
तुम्हें पता है ना तुम्हारी बुआ आ रही है, वो भी अपने बच्चों के साथ में। इतने सारे लोगों के लिए मैं पनीर की सब्जी नहीं बना सकती, और बाकी सब्जियों के दाम पता है ना तुम्हें। जितना कहती हूँ उतना सुनो अंकित। अंकित गुस्से में अपना बैग फेंक देता है और पैसे लेकर कद्दू खरीदने चला जाता है। उसे मंडी में एक अच्छा बड़ा कद्दू दिखाई देता है। वो उस कद्दू को देखकर सपने में आए हुए कद्दू के बारे में सोचने लगता है। वो हूबहू वैसा ही दिखाई दे रहा था। अंकित उसे खरीद लेता है और अपने सर पर रखकर घर की तरफ आते हुए सोचने लगता है।
कल रात को माँ ने कद्दू की सब्जी बनाई, सपने में कद्दू की सब्जी खाई और अब फिर कद्दू की सब्जी खानी है। हे भगवान, ऐसा क्यों नहीं होता कि घर में दो चार किलो पनीर फ्रिज में रखा हो। कितने दिन हो गए मटर पनीर नहीं खाया, शाही पनीर नहीं खाया, कढ़ाई पनीर नहीं खाया। और तो और रोज इतना दूर पैदल चलकर जाना होता है। एक स्कूटी भी बाबा ने नहीं दिलाई। काश सब कुछ हो जाता, पर नहीं जी, घर में तो कद्दू महाराज ही जाएंगे।
वो घर के अंदर जैसे ही घुसता है तो देखता है बुआ अपने बच्चों के साथ खड़ी हैं और सारा परिवार भी हैरानी से फ्रिज के पास खड़ा है और उसके आंगन में एक स्कूटी खड़ी है।
बुआ, तुमने स्कूटी खरीद ली?
अरे तुम कौन सी स्कूटी की बात कर रहे हो? हम तो यहाँ पर फ्रिज को देखकर ही परेशान हैं। अंकित जब फ्रिज के अंदर देखता है तो वो भी हैरान हो जाता है। उसमें काफी सारा पनीर रखा हुआ था। मटर पनीर, कढ़ाई पनीर और शाही पनीर की सब्जियां बनी रखी थी। वो कभी फ्रिज को देख रहा था तो कभी उस कद्दू को देख रहा था जिसे उसने अभी अभी मेज पर रखा था। आखिर ये सारी सब्जियां हमारे फ्रिज में कहाँ से आईं और इतना सारा पनीर? मैंने तो पनीर पिछले छह महीने से खरीदा ही नहीं है। आखिर ये चमत्कार हमारे साथ ही क्यों? अंकित को सारा माजरा समझ में आ जाता है। वो अपनी माँ को अंदर कमरे में ले जाता है और उन्हें बताता है कि उसे रात को एक jadui kaddu का सपना आया था और बाजार से वो वैसा ही कद्दू खरीद कर लाया है और रास्ते भर वो इन्हीं चीजों के बारे में सोच रहा था। अरे पागल हो गए हो क्या? भला ऐसा कभी होता है?
ये तो मुझे पता नहीं होता है या नहीं होता है, लेकिन अभी अभी जो कुछ हुआ है वो इस jadui kaddu की वजह से हुआ है। रुको, मैं अभी उसे लेकर आता हूँ और उससे कुछ और मांग कर देखता हूँ।
अंकित भागकर बाहर जाता है और कद्दू उठाकर अंदर ले जाता है और कद्दू से कहता है,
आज माँ को खाना ना बनाना पड़े, सब कुछ तैयार कर दो। बढ़िया बढ़िया टेस्टी खाना, खीर, पूरी, हलवा, आइसक्रीम।
इधर अंकित कुछ बोलता है, उधर उसकी बुआ शोर मचाने लगती है कि रसोई में खीर, हलवा, पूरी, आइसक्रीम पता नहीं कहाँ से आ गए हैं। हाँ, इसका मतलब तुम सच में कोई jadui kaddu उठाकर लाए हो। तभी सुनील भी घर आ जाता है। वो भी सारी चीजों को हैरानी से देख रहा था। प्रभा उसे भी कमरे में लेकर आती है और jadui kaddu की सारी बात बता देती है। ये सुनकर उसका पति खुश हो जाता है। फिर वो अंकित को बुलाकर jadui kaddu से अपने लिए सुंदर सा घर मांगता है और देखते ही देखते उनका घर एक बड़े से घर में बदल जाता है। ये देखकर बुआ बहुत हैरान हो जाती है और इस तरह अचानक जादू से सब कुछ होने की बात को बोलती है। ये सब इस jadui kaddu की वजह से हो रहा है जिसे अंकित लेकर आया है और ये अंकित की ही बात मानता है। ये लो, जिस लड़के को कद्दू की सब्जी ही पसंद नहीं थी उसे jadui kaddu मिल गया है। सुनो अंकित, इससे कहकर मुझे भी अमीर बना दो। अंकित ऐसा ही करता है। तभी वहां पर बहुत सारा पैसा आ जाता है। वो अपनी बुआ को दे देता है, वो भी खुश हो जाती हैं और फिर सारा परिवार वो खाना खाता है जो jadui kaddu की वजह से वहां पर आया था। अगले दिन सुबह बहुत सारा पैसा लेकर बुआ अपने घर चली जाती हैं और अंकित jadui kaddu से कहकर बहुत सारी चीज मांगता है। अब वो गरीब नहीं थे, अमीर हो चुके थे।
और उनके पास हर तरह का सामान था। यहाँ तक कि उसके बाबा ने अपना एक बड़ा सा डिपार्टमेंटल स्टोर खोल लिया। अब सबकी लाइफ बड़ी ही हैप्पी हैप्पी हो गई थी कि तभी एक रात फिर अंकित को सपना आता है।
अब बताओ, अब तुम्हें मैं पसंद हूं या नहीं? तुम मेरी सबसे फेवरेट सब्जी बन गए हो। तुम्हें पता है, अब मैं कद्दू की सब्जी भी बड़े खुश होकर खाता हूँ और उसका स्वाद बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे मैंने उस दिन सपने में खाया था। तो फिर ठीक है, अब मैं किसी और तुम्हारे जैसे अंकित को ढूंढता हूँ जिसे कद्दू की सब्जी पसंद ना हो। तुम एंजॉय करो और ये जो कुछ भी मैंने तुम्हें दिया है ये तुम्हारे पास हमेशा रहेगा और तुम्हारे बाबा का काम भी बहुत अच्छा चलेगा। मैं तुम्हें बहुत मिस करूंगा jadui kaddu. मैं भी तुम्हें बहुत मिस करूंगा। चलो फिर मिलता हूँ।
ये कहकर jadui kaddu चला जाता है। अंकित उठकर बाहर आता है तो देखता है वहां पर jadui kaddu नहीं था। और उसके बाद अंकित और उसका परिवार सब बहुत खुश रहते हैं।